Hello everyone, welcome to Arrive Online Classes. This is Praveen here. आज हम लोग डिस्कस करेंगे अगस्त 2022 में जो पेपर हुआ है आपका टेट मेडिकल के लिए डिटेल में पेपर को डिस्कस करेंगे और इसकी एक्सप्लेनेशन हर एक एमसीक्यू की आपको मिलेगी विद कंसेप्ट, और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कौन सा क्वेश्चन जो है कहाँ से किस पोर्शन से पूछा गया है। ये देखने को मिला है पेपर में कि मैक्सिमम पोर्शन एनसीईआरटी से ही आया हुआ है। इस बार एक नया पैटर्न इन्होंने थोड़ा सा जो है वो ऐड करा है, that is कि जो एनसीईआरटी के डायग्राम्स हैं, डायग्राम से भी क्वेश्चन बना के डाले हुए गए थे। तो डायग्राम्स जो एनसीईआरटी में हैं उनको भी ध्यान से देखना ज़रूरी है। फ्लो चार्ट्स हैं, वहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। चलिए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट यहाँ पे यानी सिक्सटी फर्स्ट क्वेश्चन है, corpus luteum secrete which of the following hormone. Corpus luteum का कंसेप्ट जगह जगह पे अलग अलग कंसेप्ट्स में आता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल में आप पढ़ते हो, ओवरी के बारे में जब पढ़ते हो उस टाइम पे आता है, जब आप हार्मोन्स पढ़ते हो तब ये आता है, और साथ में जब आप कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स के बारे में पढ़ते हो तब भी प्रोजेस्टेरोन का नाम आता है। तो देखिए कॉर्पस ल्यूटियम क्या है, ओवरी के अंदर जब ग्राफियन फॉलिकल से एग बाहर निकल जाता है तो ये एक नया स्ट्रक्चर बनाता है जिसे हम कॉर्पस ल्यूटियम कहते हैं। ठीक है, एग रिलीज होने के बाद यानी कि जिसे हम कहते हैं ओव्यूलेशन, ओव्यूलेशन होने के बाद जो कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के डे फोर्टीन्थ पे होता है, इस फोर्टीन्थ डे के बाद कॉर्पस ल्यूटियम बनता है और ये स्क्रीट करता है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का रोल स्टूडेंट प्रेगनेंसी में भी होता है। ये जो है हेल्प करता है जो आपके यूट्रस की एंडोमेट्रियम वॉल है उसे थिक बनाने में, मेंटेनेंस ऑफ एंडोमेट्रियम ये करता है। ये इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जब कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स में पूछा जाता है क्वेश्चन, तो जब कॉन्ट्रासेप्टिव पिल दी जाती है तो ईस्ट्रोजन प्लस प्रोजेस्ट्रॉन के कॉम्बिनेशन में वो दी जाते हैं। ठीक है स्टूडेंट, ये क्वेश्चन भी आगे पूछा गया था। अगर मैं बात करूं ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन की, एलएच, ये पिट्यूटरी ग्लैंड के इंटीरियर पोर्शन से रिलीज होता है। ईस्ट्रोजन जो है स्टूडेंट ये ओवेरियन फॉलिकल की जो मेम्ब्रेन होती है, ग्रोइंग ओवेरियन फॉलिकल, वहां से स्क्रीट होता है। FSH that is, that is follicle stimulating hormone, ये भी इंटीरियर पिट्यूटरी से रिलीज होता है। तो सारे क्वेश्चन एडिशनल आप नोट करते चलेंगे। कोई भी क्वेश्चन किसी भी फॉर्म में स्टूडेंट्स पूछ लिया जाता है, इसलिए इस पेपर को मैं डिटेल में डिस्कस कर रही हूँ, कंसेप्ट को डिटेल में डिस्कस कर रही हूँ।
देखिए, जब भी आप कभी पेपर की तैयारी करते हैं, जल्दबाजी में अगर तैयारी करते हैं तो फिर गड़बड़ पेपर में होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसलिए जब भी एटलीस्ट जब previous year question paper solve कर रहे हैं, तसल्ली से बैठ के सॉल्व करो। कभी भी एमसीक्यू जब सॉल्व करते हैं, अपने आप भी कभी कोई आप टेस्ट पेपर ला रहे हैं कहीं से, तो उसमें आपने हर एक ऑप्शन को देखना रहता है कि इससे क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर आप तैयारी ऐसे करते हैं तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन बैंक आपके पास बन जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है, which part of alimentary canal receive bile from liver. Student आपके डाइजेस्टिव एलिमेंट्री कैनाल से ये भी डायग्राम से क्वेश्चन और रिटर्न में भी एज पैराग्राफ में भी दिया हुआ है एनसीईआरटी में। तो जब जो है आपको पता है बाइल बनता है लिवर में, लिवर से एक डक्ट आती है, ये है मान लो आपका पेंक्रियास, तो ये पेंक्रियास की डक्ट होगी। अब यहाँ पे <clears throat> ये वाली लीवर की डक्ट यहाँ पे ओपन हो जाती है पेंक्रियास के साथ, फिर ये दोनों इकट्ठी आगे आती हैं, ठीक है, आगे चल के इकट्ठी ओपन होती हैं यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है, ये कहानी है इसकी। तो हिपैटिक डक्ट यहाँ पे आ रही है स्टूडेंट, जो कि लीवर से आ रही है, hepatic word is related with liver, और पेंक्रियाटिक डक्ट आ रही है, तो आगे चल के ये जो कॉमन डक्ट आगे बन रही है इसे कॉमनली कह देते हैं हिपैटोपेंक्रियाटिक डक्ट, ठीक है। अब ये जो ओपन हो रही है यहाँ पे, ये जो आपको ओपनिंग दिख रही है, ठीक है, ये ओपनिंग पे एक स्पिंटर यानी कि एक दरवाजे की तरह वाल्व लाइक स्ट्रक्चर लगा होता है जो कि किसी मटेरियल को अंदर या बाहर जाने में मदद करता है। तो यहाँ पे जो स्पिंटर होता है इसका नाम आप नोट कर लेंगे, यहाँ पे sphincter of Oddi, O double D I, ये होता है जिसके थ्रू जो है एक्सक्रीशन यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट में ओपन होती है। और स्टूडेंट यहाँ पे ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, जैसे ये स्टमक है, अभी मैं इस, इसको प्रॉपर अगर बनाऊं तो इस तरह की शेप होती है। स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन शुरू होता है और यहाँ पे ये पेंक्रियाट, पेंक्रियाटिक डक्ट होती है। तो ये वाला हिस्सा जो जस्ट नियर आपके पास है स्टमक के, तो इसे हम कहते हैं ड्यूडेनम। तो पर्टिकुलर अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इंटेस्टाइन का कौन सा पार्ट, तो ड्यूडेनम पार्ट में ये ओपन होता है, ठीक है स्टूडेंट। ईसोफेगस जो है हम कहते हैं जो फूड पाइप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है लूप ऑफ हेनले, बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा हुआ है, जो कि आपके एक्सक्रीटरी सिस्टम में नेफ्रॉन्स होते हैं, जिसे हम यूनिट ऑफ किडनी कहते हैं, और उनके अंदर मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं। ये स्टूडेंट <clears throat> नेफ्रॉन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बहुत बेसिक सा। नेफ्रॉन में भी आपने ध्यान रखना है, लूप ऑफ हेनले की बात की गई है तो इस तरह से स्ट्रक्चर पाइप लाइक स्ट्रक्चर होता है जो एक्सक्रीशन को इस जिस तरफ मैं एरो लगा रही हूँ इस तरफ मूव करता है। जो नीचे आ रहा है पार्ट उसे हम डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले कहते हैं, जो ऊपर जा रहा है पार्ट उसे हम असेंडिंग लूप ऑफ हेनले कहते हैं, ये भी नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको पता ही है स्टूडेंट, न्यूरॉन जो है हमारे बॉडी की लॉन्गेस्ट सेल है, नर्वस सिस्टम की यूनिट है, लीवर हमारी केमिकल फैक्ट्री है जिसे कहा जाता है, और सबसे बड़ी एक्सोक्राइन ग्लैंड है।
लंग्स हमारी बॉडी में ऑक्सीजन का एक्सचेंज ट्रांसपोर्ट करने में हमें मदद करते हैं। Next question, the test tube baby procedure. अब ये भी डायरेक्ट एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछा गया है। एक्चुअली होता क्या है, टेस्ट ट्यूब में मान लीजिए एक फीमेल है, एक मेल है, अब ये एबल नहीं है बच्चा प्रोड्यूस करने के लिए, तो क्या होता है, फीमेल का एग ले लिया और मेल का स्पर्म ले लिया, आर्टिफिशियली लैब के अंदर इसको फर्टिलाइज करवाया, ठीक है। आर्टिफिशियल जब लैब के अंदर सेम कंडीशंस में फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है, लैब के लिए हम वर्ड यूज करते हैं इन विट्रो। लैब के लिए इन विट्रो वर्ड यूज होता है स्टूडेंट। और आउटसाइड हो रहा है, ये बॉडी के आउटसाइड हो रहा है। फिर जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो हमारे पास जो प्रो एम्ब्रियो बनता है और उसमें सिर्फ एट सेल स्टेज आती है, जिसे उन सेल्स को हम यहाँ पे ब्लास्टोमियर्स कहते हैं। तो एट ब्लास्टोमियर जब बन जाते हैं तो फिर इन्हें हम डाल देते हैं फीमेल की बॉडी के अंदर यूट्रस में। फिर जो बेबी की फॉर्मेशन एम्ब्रियो डेवलपमेंट आगे होगी वो कहाँ हो रही है, विद इन हो रही है। तो यहाँ पे दो वर्ड पे आप फोकस करेंगे। देखिए मैं आप छोटा सा ट्रिक दे देती हूँ। एक टर्म आती है आपके पास दैट इज इन विट्रो, दूसरी आती है आपके पास इन विवो फर्टिलाइजेशन। तो ये होती है आउटसाइड द फीमेल बॉडी और ये होती है इनसाइड द फीमेल बॉडी, ठीक है, इन विवो इनसाइड। अब आप कई बार कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है, मैं बहुत इजीली आपको बताती हूँ। इन विट्रो में टी आ रहा है, आउटसाइड में भी टी आ रहा है, तो इसको यहाँ से थोड़ा सा कोरिलेट करना और आपके पास आपका आंसर आपको मिल जाएगा, <clears throat> ठीक है। फर्टिलाइजेशन आईवीएफ में जब टेस्ट ट्यूब बेबी बनते हैं ना, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन से बनते हैं वो, और उनकी जो डेवलपमेंट फर्दर होती है इन विवो होती है। तो आइए अब ऑप्शंस को देखते हैं, आपको इसका सही आंसर यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए पहली बोली है एम्ब्रियो डेवलपमेंट इन विट्रो नहीं, इन विवो होती है, बॉडी के अंदर होती है। देयर इज नो फर्टिलाइजेशन, ये भी गलत हो गया। Fertilization in is in vitro, yes, और फर्टिलाइजेशन इन विवो नहीं, तो यहाँ पे ऑप्शन सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। ओके, ये भी आपका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है क्लास +2 एनसीईआरटी से। अब यहाँ पे ये कंसेप्ट आप लोगों के लिए नया हो सकता है, initiation codon for protein synthesis are. ये question directly out of NCERT था। अब देखो स्टूडेंट, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में स्टूडेंट जो ए यू जी है, जिसकी 80 टू 85 एफिशिएंसी होती है as a initiation codon act करने की, वो होता है, ठीक है, यहाँ पे जी है। और प्रोकैरियोटिक में स्टूडेंट जी यू जी ये एक्ट करता है इनिशिएशन कोडोन, और ये सिर्फ forty percent, fourteen to fifteen percent इसकी एफिशिएंसी रहती है। यानी कि अगर जो है स्टूडेंट ए यू जी नहीं है तो कौन काम करेगा, जी यू जी। ए यू जी मिथ्योनिन के लिए कोड करता है और जी यू जी वेलिन के लिए कोड करता है, दोनों ही अमाइनो एसिड। तो इसको भी आप नोट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक तो जी यू जी है और A U G, option D correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the immunity obtained after the body has recovered from a disease. ये भी डायरेक्ट एनसीईआरटी क्वेश्चन है, घुमा के थोड़ा सा पूछा हुआ है क्योंकि इस कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए एनसीईआरटी में जो चीज़ें दे रखी हैं एक पैराग्राफ, उसको समझना ज़रूरी है, लेकिन है डायरेक्टली एनसीईआरटी से। एनसीईआरटी में कहा गया है कि अगर जो है किसी इंडिविजुअल को हम आर्टिफिशियल इम्यूनाइजेशन देते हैं या फिर उसे कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो उसकी जो बॉडी की इम्यूनिटी काम करती है वो एक्टिव इम्यूनिटी होती है। इम्यूनाइजेशन में भी क्या होता है, हम कोई आर्टिफिशियल उसे वैक्सीन देते हैं जिसमें या तो हीट किल्ड हम माइक्रोब उसे बॉडी में देते हैं या एक्टिव, मतलब उतनी ज़्यादा एक्टिव वो नहीं होते कि बहुत ज़्यादा डिजीज़ कॉज कर सके, तो इसलिए वहाँ पे माइक्रोब की फॉर्म में उसे एक तरह से इंजेक्शन दिया जाता है इम्यूनाइजेशन में। और इन्फेक्शन कोई बाहर से अटैक कर लेता है उस केस पे एक्टिव इम्यूनिटी। तो देखो क्वेश्चन में बोला है after a body has recovered from a disease. अब हमें डिजीज हुई है कोई तो इन्फेक्शन से हो सकती है वो, ठीक है। इन्फेक्शन से हुई डिजीज में कौन इम्यूनिटी एक्ट करेगी, एक्टिव इम्यूनिटी, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात करूँ मैं पैसिव इम्यूनिटी की, तो पैसिव इम्यूनिटी आप समझ लीजिए जो आपको आपकी मदर से मिलती है। जितनी भी एंटीबॉडीज आपको मदर से मिली वो सारी पैसिव इम्यूनिटी में आती हैं। और जैसे इसमें आ जाता है आपका क्लोस्ट्रम, आपको पता है जो इनिशियल डेज पे मदर मिल्क स्क्रीट होता है जिसमें एंटीबॉडी जो ए है वो प्रेजेंट होती है, इम्यूनोग्लोबुलिन ए होती है, वो उसे हम क्लोस्ट्रम कहते हैं। या फिर एक तो मैंने बता दिया कि मदर से मिलने वाली, या फिर इसमें हो सकता है कि किसी इंडिविजुअल को जो रेडीमेड अगर एंटीबॉडीज दे रहे हैं, डायरेक्टली हम इंजेक्शन में क्या कर रहे हैं, उसे रेडीमेड एंटीबॉडीज दे रहे हैं, तो भी वो पैसिव इम्यूनिटी में आएगा, ठीक है। ये तीन चार पॉइंट बताएं, इनको ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन ए यहाँ पे एग्जैक्टली राइट हो जाएगा। Next question, the duration of cardiac cycle, तो ये स्टूडेंट होता है ऑप्शन ए 0.8 सेकेंड का। अब कार्डियक साइकिल होता क्या है, ये हार्ट में होने वाला एक इवेंट है, ठीक है। जैसे कि मान लो एक ऐसा साइक्लिक इवेंट है ये, जैसे जो चलता ही रहता है, आपको पता है हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स करता है, तो इसमें आगे फर्दर दो प्रोसेस इन्वॉल्व होते हैं, सिस्टोल एंड डायस्टोल।
सिस्टोल का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट करना, डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्स करना। तो diastole plus systole cardiac cycle बनाते हैं, ठीक है। अब एक और कंसेप्ट यहाँ साथ में ही एनसीईआरटी में एक और कंसेप्ट दिया हुआ है, दैट इज कि जो आपका कार्डियक साइकिल होता है, जब कार्डियक साइकिल चला होता है तो वेंट्रिकल जो है, वेंट्रिकल से पंप आउट होता है जो ब्लड, या तो जाएगा वो लंग्स को या तो जाएगा वो बॉडी को। किस तरह से, चलिए थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। ऑरिकल्स हैं, ये वेंट्रिकल्स हैं, और वेंट्रिकल पे यहाँ पे दोनों साइड वाल्व लगे हुए हैं। तो देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे एक वेसल होती है जो लंग्स को इस तरह से दोनों तरफ चली जाती है, ठीक है, और इस साइड अयोटा की ओपनिंग होती है जो बॉडी को ब्लड लेके जाती है। तो वेंट्रिकल से इन दो एंट्रीज से जो है ब्लड पास होता है। तो कहा गया एनसीईआरटी में कि वेंट्रिकल पंप करते हैं approximate 70 M L of blood in 0.8, that is cardiac cycle second, ठीक है, यहाँ पे सेकंड। तो ये जो वॉल्यूम ब्लड का जा रहा है पर्टिकुलर, इसे एक टर्म दी गई है दैट इज स्ट्रोक वॉल्यूम। ये आप नोट कर लीजिए, stroke volume. Okay, additional question student, मैं बार बार कहती हूँ कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, O blood group child can not have parents of blood group. Blood group का कंसेप्ट जो है तीन ही जीन्स के ऊपर डिपेंड करता है और वो तीन जीन का कंसेप्ट आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। एक है कैपिटल I के साथ ए, दूसरा है कैपिटल I के साथ बी और तीसरा है स्मॉल आई। इन तीनों के कॉम्बिनेशन से ही कोई ब्लड ग्रुप बनता है। अब देखिए पहली कंडीशन है B and B blood group. तो देखिए अगर बी ब्लड ग्रुप किसी इंडिविजुअल का, ये मैंने ए लिख दिया यहाँ पे बी, ये भी हो सकता है या फिर ये भी हो सकता है। अब दोनों पेरेंट्स के पास अगर ऐसा ही ब्लड ग्रुप होगा तभी आगे यहाँ से स्मॉल आई आएगा, यहाँ से स्मॉल आई और आगे ओ ब्लड ग्रुप बन जाएगा, ठीक है। सेकेंड कंडीशन में ए बी बोला हुआ है, तो हिट्रोजाइगस कंडीशन में ये हिट्रोजाइगस आ गया, इसके पास ये दूसरा पेरेंट मान लिया हमने, यहाँ से दोनों से आई आ सकता है और यहाँ पे ओ ब्लड ग्रुप बन जाएगा। ये हिट्रोजाइगस कंडीशन है। इस तरह से अगर दोनों ही एलील सेम दिखें तो ये होमोजाइगस कंडीशन होती है। नेक्स्ट है आपका ओ एंड ओ, तो ऑब्वियसली ओ ब्लड ग्रुप ये एक पेरेंट का, दूसरे का तो आई तो आएगा आगे, तो ओ तो हो गए। अब ए बी बोला हुआ है, ए बी शो करता है को डोमिनेंस, यानी कि इसके अलील होते हैं आई बी, आई ए पहले लिख लेते हैं, आई ए आई बी, और एक पेरेंट का ए हो गया, दूसरा ओ है। अब यहाँ से भी आई आना चाहिए था जो कि नहीं आ सकता क्योंकि इसके पास आई जीन है ही नहीं, इसलिए ओ ब्लड ग्रुप वाले चाइल्ड के पेरेंट्स ये वाले नहीं हो सकते हैं। I hope आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया। मैंने पहले भी ये डिस्कस किया हुआ है, जब मैं डेली एमसीक्यूज डालती हूँ, जो एमसीक्यू बायो सीरीज है जो आपकी, उसमें भी मैंने ऐसे कुछ कंसेप्ट्स करवाए हैं।
स्टूडेंट्स, वो सीरीज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं BIOLOGY रिलेटेड तो आपको वो बहुत हेल्प करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following mineral is essential for photolysis of water. ये क्वेश्चन आपका mineral nutrition plant physiology class +1 से पूछा गया है, जिसमें जो स्टूडेंट ये असेंशियल एलिमेंट्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जिसमें मैक्रो न्यूट्रिएंट और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हम पढ़ते हैं, उसमें दिया डायरेक्ट एनसीईआरटी से उठाया हुआ है। मैंगनीज जो है इसमें राइट आंसर हो जाएगा। वहां पे लिखा हुआ है फोटोलाइसिस वर्ड की जगह वहां पे स्प्लिटिंग वर्ड यूज किया है। तो स्प्लिटिंग का मतलब होता है टूटना, फोटो मतलब लाइट की हेल्प से, लाइसिस मतलब टूटना, तो स्प्लिट हो रहा है वहां पे वाटर मॉलिक्यूल, तो सेम ही मीनिंग है वहां पे, ठीक है। अगर मैं बात करूं जिंक की, तो जिंक हेल्प करता है ऑक्सिन हार्मोन के सिंथेसिस में, ऑक्सिन। नेक्स्ट आपका कॉपर है यहाँ पे, तो कॉपर हेल्प करता है ओवरऑल मेटाबॉलिज्म जो प्लांट के अंदर चला हुआ है उसमें मदद करता है प्लांट को। और जो बोरोन है वो बहुत सारे चीज़ें कंट्रोल करता है, जैसे कि एक तो पोलन जर्मिनेशन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पोलन ट्यूब की जो जर्मिनेशन होती है उसको पोलन ट्यूब बनने में। फिर जो है आपका ये हेल्प करता है सेल की इलोंगेशन में, सारे एनसीईआरटी में इसके ये जो फंक्शन है दिए हुए हैं। फिर ये सेल डिफरेंशिएशन, सेल डिफरेंशिएशन में हेल्प करता है, और ये कार्बोहाइड्रेट की ट्रांसलोकेशन में भी, ट्रांसलोकेशन में भी हेल्प करता है। ये सारी चीज़ें आप लोग नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a bio fertiliser. Student, NCERT में लिखा हुआ है कि बायो फर्टिलाइजर क्या होते हैं, तो एनसीईआरटी डिफाइन करती है कि ऐसा कोई न्यूट्रिएंट जो कि वैल्यू जो है न्यूट्रिएंट्स की या फिर क्वांटिटी या क्वालिटी, क्वालिटी या क्वांटिटी सॉइल के अंदर इम्प्रूव करता है, उसे हम बायो फर्टिलाइजर कहते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए एनसीईआरटी में फंजाई, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया सभी को मेंशन किया गया है एज अ बायो फर्टिलाइजर। माइक्रोहीजा क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है फॉस्फोरस को, जो कि फंगस और रूट ऑफ हायर प्लांट की एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होती है। तो ये भी एक तरह से न्यूट्रिएंट्स को अपनी तरफ खींचने का काम कर रही है और प्लांट को प्रोवाइड कर रही है। नाइट्रोजन को फिक्स कर रहे हैं जो बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया, नॉस्टॉक जैसे बैक्टीरिया जो नाइट्रोजन को फिक्स कर रहे हैं और प्लांट में सॉइल के थ्रू प्लांट में उन्हें भेजने में एक तरह से मदद करते हैं। तो इसमें स्टूडेंट अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, अगर एनसीईआरटी की डीप लाइंस को हम देखें तो ऑप्शन डी भी करेक्ट है। जैसे मैंने आपको जब आंसर की डाली थी तो मैंने सी ऑप्शन आई थिंक बताया था। तो इस क्वेश्चन के लिए अभी आपके ऑफिशियल आंसर की अनाउंस नहीं हुई है, बट अगर एनसीईआरटी की ईच एंड एवरी लाइन का मीनिंग निकाला जाए तो ऑल ऑफ दीज इसका एग्जैक्टली सही आंसर बनता है। अगर एनसीईआरटी को आप देखेंगे, ये चैप्टर आपका बायोटेक्नोलॉजी के पोर्शन में, हाँ बायोटेक्नोलॉजी में आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a biofertiliser. Student NCERT कहती है कि चाहे कोई फंजाई है, बैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया है, सभी as a bio fertiliser act कर सकते हैं। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म जो कि न्यूट्रिएंट्स की क्वालिटी सॉइल के अंदर या क्वांटिटी इंक्रीज करता है, एनरिच करता है सॉइल को, उसे हम बायो फर्टिलाइजर कहेंगे। माइकोराइजा क्या करता है? सिम्बायोटिक एसोसिएशन है हायर प्लांट के साथ फंगस की, और ये क्या करता है? मेनली फॉस्फोरस को अपनी ओर एब्जॉर्ब करता है, और क्या करता है? पैथोजन है कोई रूट के आसपास अगर पैथोजन है उनको भी दूर करने का काम ये करता है। तो यहाँ पे माइकोराइजा भी बायो फर्टिलाइजर एक्ट कर सकता है। Nitrogen fixation bacteria and cyanobacteria भी इसमें आते हैं। ऑल ऑफ दीज इसका आंसर हो जाएगा। Next question, which of the following is an abiotic component of ecosystem. बहुत इजी सा क्वेश्चन। एबायोटिक वो होते हैं जो नॉन लिविंग होते हैं, तो बैक्टीरिया, प्लांट और फंगस सब लिविंग है। यहाँ पे ऑप्शन बी ह्यूमस जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत इजी क्वेश्चन। मलबरी लीव्स जो हैं वो शहतूत की जो पत्तियां होती हैं सबसे ज़्यादा सिल्क वर्म को दी जाती हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। राउंड वर्म्स जो है वो किसे कहा जाता है स्टूडेंट? एस्क हेलिमेंथिस जो आपका फाइलम है एनिमेलिया का, एस्क हेलिमेंथिस के मेंबर को कॉमनली राउंड वर्म्स कहा जाता है। प्लेटी हेलिमेंथिस के फ्लैट वर्म कहा जाता है। हनी बीज में एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट कि जो फीमेल्स होती हैं वो डिप्लॉयड विद क्रोमोसोम नंबर 32 और मेल हैप्लॉइड होते हैं विद क्रोमोसोम नंबर 16। मेल में जो गैमीट्स बनते हैं वो सिंपली बाय माइटोसिस बनते हैं और फीमेल हनी बी में जो गैमीट्स बनते हैं वहाँ पे मियोसिस होती है और ये 32 नंबर आगे गैमीट्स में 16 हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the bending of shoot of plant in response to light is called. Light की जहाँ से आ रही है उस तरफ को शूट का बेंड हो जाना, इसे हम फोटोट्रॉपिज्म कहते हैं। फोटो मतलब लाइट, ट्रॉपिज्म मतलब ग्रोथ। जियोट्रॉपिज्म होता है अर्थ की तरफ को, यहाँ पे ग्रेविटी वर्ड आपने ध्यान रखना है, ग्रेविटी, अर्थ की तरफ को, ग्रेविटी की तरफ को प्लांट पार्ट की मूवमेंट। जो स्टेम होती है वो नेगेटिवली जियोट्रॉपिक होती है, रूट्स होती हैं पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक होती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे थिग्मोट्रॉपिज्म कहा गया है, ये क्या होता है? ये स्पेशल मूवमेंट होती है, कॉइलिंग, कॉइलिंग मूवमेंट होती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई बेल होती है, मान लो कोई खीरे की बेल है, घिया कद्दू, कुछ भी बेल जो होती है उसमें आगे का पोर्शन उसका, उसमें से कुछ ऐसे पार्ट्स निकलते हैं जो कि ऐसे कॉइल हो जाते हैं। मान लो यहाँ पे कोई स्टेम का पार्ट है, उस पर कॉइल हो जाएंगे एक सपोर्ट के लिए। तो इन्हें हम क्या कहते हैं, जो कॉइल्ड पोर्शन होता है इसे हम टेंड्रिल्स कहते हैं। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, टेंड्रिल्स। लीफ में टेंड्रिल्स होते हैं, स्टेम में टेंड्रिल्स होते हैं और रेयरली रूट्स में भी होते हैं। कीमोट्रोपिज्म, जब किसी पर्टिकुलर केमिकल की वजह से ग्रोथ उसकी तरफ हम देखने को हमें मिले उसे हम कीमोट्रोपिज्म। एग्जाम्पल, जब जो है स्टिग्मा है, ये जो आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, यहाँ पे कोई पोलन आके स्टिक हो गया तो यहाँ पे आपको पता है पोलन ट्यूब बनती है due to secretion of sugary substances on stigma. उन शुगरी केमिकल की वजह से यहाँ पे पोलन जर्मिनेशन हो रहा है, which is an example of chemotropism. Next question है, in algae the photosynthetic pigment are present. तो एल्गी में अलग-अलग तरह के क्लोरोप्लास्ट की शेप भी देखी जाती है, डिस्कॉइड होते हैं, स्पाइरल शेप्ड होते हैं। तो क्लोरोप्लास्ट सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। दूसरे ऑप्शंस की बात करें तो पिरिनॉइड एल्गी में देखे गए हैं, इसमें प्रोटीन होती है जिसके बाहर स्टार्च होती है, उसे पिरिनॉइड्स हम कह देते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, colour blindness is due to defect in. तो आई का कंसेप्ट थोड़ा सा आपको क्लियर होना चाहिए। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन एनसीईआरटी में आई के ये सेल्स के बारे में दे रखे हैं। तो यहाँ पे देखो, पहले आपको ये पता होना चाहिए जो कोन्स एंड रोड सेल्स होती है दोनों को कलेक्टिवली का कहा जाता है, that is photo receptor cells. Photo receptor cells कौन होती हैं? कोन एंड रॉड सेल्स। कहाँ प्रेजेंट होती है? आई का जो रेटिना है उसके ऊपर ये कोन, उसके ऊपर ये रॉड सेल्स होती हैं। अब आ, आगे नोट करिए आप कि जो कोन सेल्स होती हैं वो हमें दिन में ब्राइट लाइट में देखने में मदद करती हैं, वेयर एज जो रॉड सेल्स होती हैं वो हमें रात में ट्विग लाइट में देखने में मदद करती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे एक और वर्ड यूज हुआ है रोडोप्सिन। ये एक तरह की स्पेशल प्रोटीन होती है, पर्पल रेड कलर की प्रोटीन होती है। दिया हुआ है एनसीईआरटी में पर्पल रेड कलर, तो आप लोग <clears throat> नोट कर लीजिए। और ये जो प्रोटीन है ये डेरिवेटिव होता है विटामिन ए का, ठीक है, और ये प्रोटीन पर्टिकुलरली रॉड सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब आपने सुना होगा, देखो कोरिलेट करवाऊंगी आपको इजीली समझ आ जाएगा। आपने सुना होगा कि विटामिन ए की कमी से नाइट साइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, रात को दिखना अच्छे से जो है वो हम नहीं देख सकते, धुंधला दिखता है। और रात को देखने का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल भी लाइट नहीं, we know that कि अगर हमें कोई चीज़ देखनी है उसके लिए वहाँ पे लाइट का होना बहुत ज़रूरी है।
Whether it is bright light, whether it is twig light, तो वहाँ पे रात को देखने का मतलब है डिम लाइट में। तो नाइट ब्लाइंडनेस इसीलिए कहा गया है, वर्ड इसीलिए यूज हुआ है कि रात को हमें रॉड सेल्स देखने में मदद करती हैं, विटामिन ए उन्हीं से रिलेट कर रहा है, इसीलिए विटामिन की कमी से हमें वो रात को क्लियरली नहीं दिख पाता है। ठीक है, आप ऐसे याद रखेंगे, रॉड सेल्स हैं, कोन सेल्स हैं, तो R for rod, R for रात वाली सेल्स। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Black rot of crucifer is caused by, एक बैक्टीरिया इसको कॉज करता है स्टूडेंट, जेंथोमोनास उसका नाम है, Xanthomonas. Next question, dental formula of human is. तो मैंने बायो बूस्टर सीरीज में एक बहुत ही अच्छी वीडियो बनाई है, how to calculate dental formula. उसमें मतलब आपको बिल्कुल भी पता नहीं है कि डेंटल फॉर्मूला होता कैसे है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो उस वीडियो को देखने के बाद आपको क्रिस्टल क्लियर ये हो जाएगा कंसेप्ट। देखिए स्टूडेंट, हमारे दांतों का अरेंजमेंट, ये मान लो आपका ऊपर वाला जबड़ा, ऊपर वाला जॉ और नीचे वाला जॉ है, सभी में दांत एक जैसे अरेंजमेंट होती है। जैसे यहाँ पे अरेंजमेंट एग्जैक्टली इस पीस में, इस पीस में, इस पीस में, चारों में एक जैसी होगी। तो अगर मैं आपको बताऊं सिर्फ एक हिस्सा, ये वाला आधा हिस्सा, तो देखो सबसे आगे दो टीथ होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, इंसीजर। फिर यहाँ पे एक टीथ होता है जिसे हम कहते हैं केनाइन। फिर जो है स्टूडेंट आगे चल के दो टीथ होते हैं एक जैसे, उन्हें हम कहते हैं प्रीमोलर। और लास्ट में स्टूडेंट तीन होते हैं मोलर, थ्री होते हैं मोलर। ठीक है, तो अब इसके arrangement I C P M two one two three, ये एक साइड, दूसरी साइड के लिए टू वन टू थ्री और टोटल नंबर के लिए इंटू सिक्सटीन लगा देते हैं, सॉरी इंटू टू लगा देते हैं। एक्चुअली सिक्सटीन ये टोटल होते हैं ना, तो सिक्सटीन अपर जो सिक्सटीन हो, थर्टी टू टोटल हो जाते हैं। फिर राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the event unique to angiosperm is. तो एंजियोस्पर्म में स्टूडेंट डबल फर्टिलाइजेशन का इवेंट होता है। होता क्या है ये डबल फर्टिलाइजेशन? जब जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उस समय पे, जैसे ये स्टिग्मा है, ये जो है स्टाइल है और नीचे चल के इसकी ओवरी है, ओवरी के अंदर होते हैं ओव्यूल। ओव्यूल एक भी हो सकता है और बहुत सारे भी हो सकते हैं। पोलन ग्रेन स्टिग्मा के ऊपर आफ्टर पॉलिनेशन आया, इसने एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाया और उस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के थ्रू जो पोलन के अंदर मेल गैमेट थे वो ओव्यूल के अंदर पहुँच जाते हैं। अब वो जब पोलन के अंदर सॉरी ओव्यूल के अंदर पहुंच जाते हैं तो वो क्या करते हैं, देखिए मान लीजिए ये एक ओव्यूल है और ये पोलन ट्यूब के साथ यहाँ पे दो मेल गैमीट आ जाते हैं। अब ये दो मेल गैमीट जो आते हैं ये स्टूडेंट पोलन ट्यूब की सेल्स से बनते हैं। पोलन ट्यूब के अंदर जो सेल्स होती हैं, यानी कि देखिए इस ये भी कंसेप्ट क्योंकि इंपॉर्टेंट है। मान लो ये पोलन ग्रेन है, इसके अंदर पहले दो ही न्यूक्लियाई होते हैं। फिर क्या होता है स्टूडेंट, इनमें से ये दोनों न्यूक्लियाई पोलन ट्यूब में एंटर कर जाते हैं, ठीक है। जब पोलन ट्यूब ग्रो कर रही होती है, इनमें से एक जो जनरेटिव न्यूक्लियस होता है वो एक से दो में डिवाइड हो जाता है और ये दोनों जनरेटिव न्यूक्लियाई दोनों एक्ट करते हैं मेल गैमेट, यानी मेल गैमेट का नंबर दो है। समझ के समझ के आप, इसलिए मैंने कहा कि पोलन ट्यूब में वो डिवाइड करते हैं। नेक्स्ट, अब मान लो ये एक मेल गैमीट है, ये दूसरा मेल गैमीट है, मैं एम एम लिख रही हूँ इनको। इसके अंदर यहाँ पे होता है एग सेल, यहाँ पे three identical cell antipodal cells होती हैं और स्टूडेंट यहाँ पे दो सिनर्जिड सेल्स होते हैं और यहाँ पे सेंटर में दो पोलर न्यूक्लियाई होते हैं। एक मेल गैमीट जो है इस एग सेल के साथ फ्यूज कर जाता है तो एक फर्टिलाइजेशन हो गया। दूसरा मेल गैमीट सिनर्जिड से होता हुआ पोलर न्यूक्लियाई के पास चला जाता है और यहाँ पे सेकेंड टाइम यहाँ पे जो है सेकेंड फर्टिलाइजेशन होता है। अब इन दो प्रोसेस, दो बार फर्टिलाइजेशन हो रहा है, इसलिए इसको डबल फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। और स्टूडेंट यहाँ पे देखो तीन न्यूक्लियस हैं, एक एन, दो एन, तीन एन, मतलब हैप्लॉइड न्यूक्लियाई तीन आपस में फ्यूज कर रहे हैं, इसलिए ये ट्रिपल फ्यूजन इसे हम कहते हैं। समझ में आ गई बात? ट्रिपल फ्यूजन और डबल फर्टिलाइजेशन ये एंजियोस्पर्म में देखने को मिलता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Edward Jenner discovered the vaccine for which disease? Now Edward Jenner ने स्मॉल पॉक्स के लिए डिस्कवर करा था ये जो वैक्सीन फर्स्ट टाइम करा था। जब उसके पास जो मेड आती थी उसको काउ पॉक्स हुआ था, तो उसको जो है काउ पॉक्स का जो एक तरह से आप बोल सकते हो कि उसके लिए एंटीबॉडीज उसकी बॉडी में ऑलरेडी थी, तो स्मॉल पॉक्स उसको नहीं हो रहा था। और उसी से फिर आगे क्या किया, जो एडवर्ड जेनर थे उन्होंने उस मेड के बच्चे से क्या किया, कुछ सीरम लिया और वहाँ से फिर एंटीबॉडीज बनाई और एज अ वैक्सीन उसको लोगों को लगाया था। मतलब ये छोटी सी एक स्टोरी है। कॉजल ऑर्गेनिज्म की बात करें तो चिकन पॉक्स का जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है that is varicella, small pox का वेरियोला और डेंगू का फ्लेवी वायरस, मलेरिया के लिए प्लाज्मोडियम।
जो कि एक प्रोटोजोआ है, प्लाज्मोडियम। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है which of the following is plasmid. तो ये है स्टूडेंट जो डायग्राम से क्वेश्चन पूछा गया है, डायग्राम में चीज़ें लिखी हुई है। प्लाज्मिड जो होता है स्टूडेंट उसे हम क्लोनिंग वेक्टर भी कहते हैं, जिसके हेल्प से क्लोन किया जाता है पर्टिकुलर जीन को। तो यहाँ पे C option P B R three two two correct हो जाएगा। इनमें से जो ये थ्री ऑप्शन दे के रखी हुई है B M H one, E C O R I और हिंद वन वन वन, ये आपकी रिस्ट्रिक्शन साइट्स हैं प्लाज्मिड पे। मान लीजिए ये पूरा एक प्लाज्मिड है, इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन साइट ये वाली है, ठीक है, जो तीन अलग दिया हुआ है और पूरा ये एक प्लाज्मिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर के डायग्राम से क्वेश्चन पूछा गया था स्टूडेंट। इन ग्राफ्टिंग, ये आउट ऑफ एनसीईआरटी और टोटल बेसिक क्वेश्चन है, क्योंकि आर्टिफिशियल मेथड में ये आता है। जब वेजिटेटिव प्रोपिगेशन की बात करते हैं, ये आर्टिफिशियल मेथड एनसीईआरटी में गिवन नहीं है। इसमें ग्राफ्टिंग में दो प्लांट पार्ट आपस में कनेक्ट किए जाते हैं, जिसमें जो रूट सिस्टम होता है और शूट सिस्टम होता है। स्टेम वाले पोर्शन को सियोन और स्टॉक कहा जाता है, जो रूट सिस्टम होता है। रूट सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए और जो स-, हम स्टेम लगा रहे हैं इसके ऊपर वो डिजायर वैरायटी के अच्छे फ्रूट देने वाली होनी चाहिए। ऑप्शन ए यहाँ पे एग्जैक्टली करेक्ट हो जाएगा। Next question, who was awarded Nobel Prize for the development of PCR technique, polymerase chain reaction. इसका सबसे ज़्यादा यूज़ आजकल कोरोना के जो टेस्ट होता है उसके लिए बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया गया। कैरी मुलिस यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा स्टूडेंट, इन्होंने पीसीआर टेक्निक के बारे में दिया गया है। एक्चुअली इस टेक्निक में होता क्या है, इस टेक्निक की हेल्प से हम बहुत ज़्यादा कॉपीज जो है वो किसी डीएनए स्ट्रैंड की बना सकते हैं। एम्प्लीफिकेशन ऑफ डीएनए में हेल्प करता है। अगर मैं दूसरे ऑप्शंस की बात करूं तो हर्बर्ट बोयर जो हैं इन्होंने R DNA technology, that is recombinant DNA technology, कोई दो अलग-अलग डीएनए को इकट्ठा करके रिकॉम्बिनेशन उसका बनाना, that is recombinant DNA technology, वो दी है। हरविंद खोराना ने आर्टिफिशियल जीन फर्स्ट टाइम बनाया है। और जो आपके आर्थर कोहनबर्ग हैं इन्होंने फर्स्ट टाइम डीएनए की आइसोलेशन, अ, डीएनए पॉलीमरेज जो एंजाइम है उसकी आइसोलेशन में काम किया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है which of the following flower only, uh, flowers only once in its life, एक ही बार पूरे जन्म में खिलता है, बेम्बू सही हो जाएगा। Next question, stomatal movement is not affected by. तो स्टूडेंट्स अगर टेम्परेचर बढ़ गया तो स्टोमेटा हो जाते हैं बंद, ताकि वहां से वाटर लॉस ज्यादा ना हो पाए।
O2 की कॉन्सेंट्रेशन से स्टोमेटा को कोई फर्क नहीं पड़ता है। लाइट भी अगर ज़्यादा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लाइट है तब भी उसका इफेक्ट जो है टेम्परेचर से कोरिलेट हो जाता है, फ़र्क पड़ता है। CO2 concentration अगर प्लांट में ज़्यादा हो जाएगी स्टोमेटा क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर स्टूडेंट क्या हो जाएगा इसके लिए, बी ऑप्शन O2 concentration. ये जिस पे इस पे टिक जो लगे हुए आपको दिख रहा है, ये मुझे किसी और से पेपर मिला था तो उसने ये टिक लगाए थे अपने पेपर में, जो मैं आपको बता रही हूँ आपने वही आंसर करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which book kept record of all endangered species? तो रेड डेटा बुक, ये भी इजी सा क्वेश्चन पूछा था। Next question, where does fertilization takes place in human female? बहुत बार स्टूडेंट, बहुत बार हमने ये क्वेश्चन किया हुआ था। जैसे स्टूडेंट मान लीजिए ये यूट्रस है और यहाँ पे ये फेलोपियन ट्यूब है और ये फेलोपियन ट्यूब जो है यहाँ पे ओवरी है। अब आपको पता है ओवरी से जो है वो एग रिलीज होता है, यहाँ पे चला जाता है और यहाँ से अगर स्पर्म की एंट्री होती है तो इस रीजन में ये वाला जो हिस्सा है फेलोपियन ट्यूब या जिसे हम ओविडक्ट कहते हैं, सबसे यहाँ पे आता है इनफंडिबुलम, फिर आता है एम्प्यूला, फिर आता है आपका इस्थमस। और ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं हम कहते हैं फिम्ब्री, जो ओवरी से एक तरह से अटैच होती है। तो फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है student? Ampulla region of oviduct या फिर जिसे हम फेलोपियन ट्यूब कहते हैं। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बिकॉज एग्जैक्ट एम्प्यूला नहीं दे के रखा है, फेलोपियन ट्यूब का ही वो हिस्सा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, pollen grain can be stored for several years in liquid nitrogen having temperature of. तो लिक्विड नाइट्रोजन में स्टोर किया जाता है, बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर पे होता है, इसलिए जब हम लो टेम्परेचर पे किसी भी टिश्यू या ऑर्गन को स्टोर करते हैं उसे हम कहते हैं क्रायो प्रिजर्वेशन। और टेम्परेचर रेंज यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है, that is minus one ninety six degree Celsius. Next question is, ozone day celebrated on sixteenth of September को मनाया जाता है। 5 जून को एनवायरमेंटल डे होता है, ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को नेशनल सिविल सर्विस डे होता है और ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल को अर्थ डे होता है। Which of the following pair is wrongly matched? यहाँ पे स्टूडेंट ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा और बाकी जो ऑप्शन है एग्जैक्टली सही है कि एक्स नॉट जो टाइप की सेक्स डिटर्मिनेशन होती है ग्रास हॉपर में होती है, एबीओ ग्रुपिंग को डोमिनेंस का एग्जाम्पल है और लिंकेज के बारे में मॉर्गन ने ही दिया हुआ है। Next question, who discovered recombinant DNA technology? अभी मैंने जस्ट थोड़े क्वेश्चन पहले आपको बताया, तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा student? That is Cohen and Boyer, recombinant DNA technology. Harvind Khorana के बारे में मैंने आपको क्वेश्चन बताया कि उन्होंने क्या किया है, artificial gene synthesis. Stone and Boveri ने chromosomal theory of inheritance student दिया हुआ है। Next question, which one of the following is an example of ex situ conservation?
स्टूडेंट कंजर्वेशन के दो टाइप होते हैं, एक एक्स सिटू और दूसरा होता है इन सिटू कंजर्वेशन। इन मतलब वहीं पे अंदर जहाँ पे कोई ऑर्गेनिज्म रहता है, मान लो एक ऑर्गेनिज्म है यहीं पे रहता है, यही इसका घर है, यहीं पे अपनी सारी ज़रूरतें पूरा कर रहा है, रिप्रोडक्शन हो चाहे फूड गेन करना हो, एवरीथिंग, तो जहाँ पे वो है वहीं पे उसको हम प्रोटेक्शन देंगे और उसके लिए एक एरिया कंजर्व कर देंगे, तो उसे तो हम कहते हैं इन सिटू। दूसरा होता है कि हमने उस एनिमल को वहाँ से उठाया या कोई प्लांट को तो दूसरी जगह ले गए और आर्टिफिशियली वहाँ पे उसके लिए आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट क्रिएट करा, तो वो होता है एक्स सिटू कंजर्वेशन पे। सीड बैंक किसका सही हो जाएगा एक्स सिटू के लिए? नेशनल पार्क, एक ऐसा बड़ा सा एरिया, अब हम बोलते हैं कि जी कुल्लू में नेशनल पार्क है, तो उस पूरे एरिया को ऐसा नहीं है कि वहाँ पे पर्टिकुलर बाहर से लाके कोई ऑर्गेनिज्म रखे है फिर वहाँ पे नेशनल पार्क बनाया हुआ है, जो वहाँ पे ऑलरेडी है उनको कंजर्व कर दिया गया है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती है तो वो भी ऐसे ही होती हैं। और सीक्रेट ग्रुप मतलब ऐसी कोई पवित्र उपवन, यहाँ पे देखो हिंदी में लिख रखा है, ऐसी कोई पर्टिकुलर जगह जहाँ से लोगों के मतलब एक आस्था जुड़ी हुई है और वहाँ पे हम उसको कंजर्व करके, जैसे मान लो गंगा है तो गंगा में आपको पता है कि जो ऑर्गेनिज्म है गंगा में आपकी नेशनल एनिमल जो है वो दैट इज़ डॉल्फिन, उसको कंजर्व करके रखा हुआ है, तो वो आपका एग्जाम्पल क्या है, वो आपका इन सिटू कंजर्वेशन में आ जाता है। ठीक है, जहाँ पे जो रह रहा है उसको वहीं रहने दो, लेकिन उसको प्रोटेक्शन दे दो। वो बाहर की एक्टिविटीज़ होगी, जैसे कंजर्वेशन में क्या होता है बाहर की, की हंटिंग वगैरह, ठीक है, बाहर के लोगों का वहाँ पे एक्टिविटीज़ बैन हो जाती हैं। Next question, first polar body is formed at which stage of oogenesis. जब हमने oogenesis मैंने आपको करवाया था तो उसमें मैंने ये चीज़ें एकदम क्लियर करी थी क्या होता है। सबसे पहले थोड़ा सा इस पे ध्यान देंगे आप, जब स्टूडेंट oogenesis होता है सबसे पहले जो सेल जहाँ से शुरू होती है उसे हम कहते हैं ऊगोनिया। ऊगोनिया से पहले बनता है primary oocyte. Primary oocyte simple यहाँ पे डिवीजन होता है माइटोसिस, ठीक है। दूसरा डिवीजन यहाँ पे प्राइमरी से सेकेंडरी ऊसाइट बनता है, तो यहाँ पे स्टूडेंट जब सेकेंड डिवीजन होता है तो यहाँ पे मियोसिस, लेकिन मियोसिस वन हो रही है, फर्स्ट मियोसिस, और यहीं पे साथ में पोलर बॉडी भी बनती है, इसलिए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, जब यहाँ पे फर्स्ट मियोसिस होता है, पहली मियोसिस, ठीक है, फर्स्ट पोलर बॉडी पूछा गया है ना आपसे। Next question is reduction in vascular tissue, mechanical tissue and cuticle is characteristic of. तो student hydrophytes D option correct हो जाएगा। जीरोफाइट ड्राई कंडीशंस में रहते हैं जो प्लांट्स उन्हें कहते हैं। मीजोफाइट मतलब मीजो मीजिक कंडीशन, ज़्यादा पानी भी नहीं है बट थोड़ा बहुत वहाँ पे वेट कंडीशंस होती हैं। एपीफाइट वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो दूसरे प्लांट के ऊपर रहते हैं सपोर्ट के लिए, जैसे ऑर्किड्स हो गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who propose the chemical evolution of life? Directly NCERT question, यहाँ पे ओपरिन एंड हेंडे जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, main function of insulin hormone is. तो ये भी डायरेक्ट एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछा हुआ था, केमिकल कोऑर्डिनेशन वाले चैप्टर से। तो डिक्रीज करता है शुगर लेवल को, लिखा हुआ है प्रॉपर ये लाइन। तो जब क्या होता है, शुगर लेवल बढ़ जाता है बॉडी के अंदर, तो उस ग्लूकोज को क्या करता है इंसुलिन हार्मोन, कन्वर्ट कर देता है ग्लाइकोजन में, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है और लीवर में स्टोर कर देता है। और इसके अपोजिट काम करता है ग्लूकागॉन हार्मोन। दोनों ही हार्मोन जो है पैंक्रियास से उसके आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस पार्ट से रिलीज होते हैं। सेल्स की बात करूं तो जो बीटा सेल्स होती हैं स्टूडेंट, वो रिलीज करती हैं इंसुलिन हार्मोन, और जो अल्फा सेल्स होती हैं आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की, वो ग्लूकागॉन हार्मोन को जो है वो रिलीज करती हैं। अगर शुगर का लेवल कम हो जाए बॉडी में तो वो शुगर लेवल को जो बढ़ाने का काम करता है वो ग्लूकागॉन है, ठीक है, वो इंक्रीज करता है शुगर लेवल को। Next question, a fat soluble vitamin that regulate blood clotting. Fat soluble और ब्लड क्लॉटिंग में भी हेल्प करती है। बी ऑप्शन विटामिन के सही हो जाएगा। स्टूडेंट्स ये जो आपकी के ई डी ए विटामिन्स हैं ये सारी फैट सॉल्युबल हैं, मगर इसमें से पूछा हुआ है क्लॉट बनने में कौन हेल्प करती है, तो यहाँ पे के हो जाएगा। Next question, other than spreading malaria, Anopheles mosquito are also vector of filariasis के लिए भी वेक्टर होता है। अदर नेम ऑफ फिलारिसिस आप नोट कर लीजिए, दैट इज एलिफेंटेसिस। हाथी जितनी लेग हो जाती है इस केस में, और ये एक तरह का वर्म, वर्म इन्फेक्शन है। कौन सा कॉजल ऑर्गेनिज्म है इसका, दैट इज वॉचेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cell theory is not applicable for viruses के लिए ये नहीं होती है, और शेल्डन एंड श्वान दो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने सेल थ्योरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, transverse binary fission occur in Euglena की अगर बात करें तो इसमें लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन होता है। लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन अमीबा में इर्रेगुलर बाइनरी फिजन होता है, हाइड्रा में बडिंग होती है और पैरामीशियम में ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन होता है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। स्टूडेंट जो अमीबा है ये वैसे irregular simple binary fission show करता है, but under unfavourable condition, unfavourable condition कई बार अमीबा के लिए जब आती हैं तो ये अपनी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे स्पोर अमीबी प्रोड्यूस कर लेता है, और जब फेवरेबल कंडीशन आएंगी तो उनको बाहर निकालता है बॉडी से, और वो हर एक स्पोर जो है वो एज अमीबा ग्रो करते हैं। इसे हम जो है क्या कहते हैं, multiple fission in, uh, that is, uh, अमीबा, तो ये सिर्फ अनफेवरेबल कंडीशंस में होता है। और एक टर्म जो है यहाँ पे एनसीईआरटी में, that is एंसिस्टेशन। जब अनफेवरेबल कंडीशन आती है तो थ्री लेयर कवरिंग अमीबा अपने चारों ओर बना लेता है, जिसके अंदर बहुत सारे अमीबा बाइनरी फिजन से अलावा मल्टीपल बॉडीज बनाता है, तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the embryo at 16 cell stage is known as, तो इसे हम कहते हैं स्टूडेंट मोरुला। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है एट टू सिक्सटीन अगर सेल्स होंगी उन्हें मोरुला कहा जाएगा। गैस्ट्रुला ब्लास्टुला जो है फ्रॉग में बनते हैं। ब्लास्टोमियर स्टूडेंट हम कहते हैं जो सेल्स बन रही होती है, जो कह रहे हैं ना हम eight cell stage sixteen cell stage, वो उन सेल्स को यहाँ पे ब्लास्टोमियर्स कहते हैं। Next question, common problem of eye is और आर। सारी प्रॉब्लम्स जो है आई से कौन कौन सी हैं, यहाँ पे ऑल ऑफ दीज करेक्ट हो जाएगा। पहले कंजक्टिवाइटिस, इसमें क्या होता है, जो आई बॉल का आउटर मेम्ब्रेन है उसमें इन्फेक्शन या इन्फ्लामेशन हो जाती है और इनर आईलिड में भी इन्फेक्शन हो जाता है। और दूसरा यहाँ पे है कट्रैक्ट, तो मोतियाबिंद जिसे हम कहते हैं, तो इसमें क्या होता है, क्लाउडी आई आई आपकी होना शुरू हो जाती है, लेंस के आगे एकदम धुंधलापन, ठीक है, बन जाता है। आपने सुना होगा कि आंख में जाला बन गया है कॉमनली, तो वो यही है। नेक्स्ट है आपका ग्लूकोमा। तो ग्लूकोमा क्या होता है, ऑप्टिक नर्व्स का, आईज में आपको पता है optic word is related with eye, तो ऑप्टिक नर्व का डैमेज हो जाना उसे हम ग्लूकोमा कहते हैं। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। Next question, life span of human RBC is about 120 days. Next question, which of the following is oviparous. तो ओवीपेरस ऑर्गेनिज्म वो होते हैं जो एग ले करते हैं। दूसरी टर्म होती है वीवीपेरस, और वीवीपेरस वो होते हैं जो बेबी को बर्थ देते हैं। अब देखो ओवी वर्ड में कहीं ना कहीं ओवा रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो ओवा का मतलब, ओवा को हम एगसेल भी कहते हैं, ऐसे रिलेट करना कि ओवा का मतलब एग, एगसेल, तो ओवीपेरस होंगे। अब स्टूडेंट यहाँ पे सभी, यहाँ पे जो एग्जाम्पल दे रखे हैं वो सब मैमल्स हैं, तो ये आपका जो प्लेटिपस है ये एक्सेप्शन है और ये ओवीपेरस होता है, ठीक है जी। एक और टर्म मैं आपको बताती हूँ, दैट इज ओवोविपेरस। ये ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो एग बनाते हैं लेकिन उनके एग बॉडी के अंदर ही हैच हो जाते हैं, जैसे for example snake. Next question है the correct surgical procedure as a contraceptive method. Contraceptive method वो होते हैं जब प्रेगनेंसी को रोकने के लिए मेथड यूज किए जाते हैं।
यहाँ पे वासिक्टोमी जो कि ह्यूमन मेल के लिए यूज़ की जाती है, जिसमें ह्यूमन में जो मेल की vas deferens tube like structure है उसे कट कर दिया जाता है। ऐसे मान लो कट कर दिया यहाँ से और यहाँ पे बांध दिया जाता है अलग अलग, ताकि वहां से स्पर्म की एंट्री ना हो सके। एक और टर्म आप नोट कर लीजिए, दैट इज ट्यूबिक्टोमी। ये फीमेल्स में होती है जिसमें फेलोपियन ट्यूब को कट करके बांध दिया जाता है ताकि वहां से जो है वो कोई एंट्री ही गैमीट्स की ना हो पाए, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है the chemical test used for the diagnosis of typhoid. ELISA आपका एड्स के लिए यूज होता है। ई एस आर ये आपका ब्लड टेस्ट है एक तरह से, और इसमें क्या होता है, जो आपकी इरिथ्रोसाइट्स अगर सेडिमेंट्स हैं उन उनका रेट जो है पता किया जाता है। पीसीआर कॉमनली आजकल कोरोना के लिए यूज हो रहा है। वाइडल टेस्ट इसका करेक्ट ऑप्शन होगा टाइफॉइड के लिए। एलिजा की फुल फॉर्म भी कई बार पूछ ली जाती है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे। और पीसीआर की फुल फॉर्म होती है that is polymerase chain reaction, और ईएसआर की erythrocyte sedimentation rate. Next question, BT cotton is not. Student तो बीटी कॉटन एक ऐसा कॉटन है मतलब जो बनाया गया है आर्टिफिशियली, इसमें इसकी कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मान लीजिए स्टूडेंट एक कॉटन का प्लांट था, इस पे बहुत ज़्यादा इंसेक्ट जो है अटैक कर रहे थे, कुछ पर्टिकुलर इंसेक्ट्स ज़्यादा। तो क्या हुआ, साइंटिस्ट ने क्या करा, इसका सॉल्यूशन निकालने का सोचा। फिर इन्होंने क्या किया, एक बैक्टीरिया लिया जिसका नाम था Bacillus thuringiensis, BT that is Bacillus thuringiensis. इस बैक्टीरिया के पास एक इनएक्टिव प्रोटीन थी, एक इनएक्टिव प्रोटीन जो टॉक्सिन एक्ट करता था। ये इस बीटी कॉटन की बॉडी में थी, लेकिन इस बीटी कॉटन को उसका कुछ आ, मतलब नुकसान नहीं हो रहा था क्योंकि वो इनएक्टिव थी, ठीक है। फिर क्या किया, इसको बीटी कॉटन के इस प्रोटीन को क्या किया, बीटी कॉटन की नहीं, बेसिलस थुरिंजिएंसिस की इस प्रोटीन को कॉटन प्लांट में डाल दिया। तो अब कॉटन का प्लांट क्या बन गया, कॉटन का प्लांट इसके पास आ चुका है बीटी का वो पर्टिकुलर जीन जिसके पास वो प्रोटीन है, इनएक्टिव प्रोटीन। अब कॉटन में भी अभी वो इनएक्टिव ही है, लेकिन फिर यहाँ आ गया एक इंसेक्ट, ठीक है, मान लो बॉलवर्म आ गया, इसने इसको बीटी कॉटन के प्लांट को खाया। अब वो प्रोटीन चली गई इंसेक्ट की बॉडी में, लेकिन ये मान लो इंसेक्ट का गट रीजन है एलिमेंट्री कैनाल का, जैसे ही ये प्रोटीन यहाँ पे गई तो इस गट रीजन में एल्केलाइन पीएच होने की वजह से ये जो है इनएक्टिव से एक्टिव प्रोटीन में कन्वर्ट हो गया, यानी कि एक्टिव टॉक्सिन ये बन गया। फिर क्या हुआ, इस गट रीजन में जो इसकी एपिथेलियल सेल्स थी उसमें बड़े बड़े छेद होना शुरू हो गया और इसकी वजह से इंसेक्ट मर गया। तो बेसिकली बैक्टीरिया और कॉटन को तो उस टॉक्सिन से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, लेकिन इंसेक्ट मर रहे थे तो इसलिए उसको कॉटन में डाल दिया और बाकी किसानों को हो गया फायदा। ठीक है, तो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है, एक इंसेक्ट रेजिस्टेंट है, एक बैक्टीरियल जीन एक्सप्रेसिंग सिस्टम है, क्योंकि बैक्टीरिया का जीन लेके एक्सप्रेस किया गया है कॉटन में। और इसको क्राई जीन, CRY, NCERT में यूज हुआ है, क्राई जीन कोड करता है इस पर्टिकुलर प्रोटीन के लिए। लेकिन सारी तरह के इंसेक्ट जो है, पेस्टिसाइड्स जो है, ये उनके लिए रेजिस्टेंट नहीं है। ठीक है, रेजिस्टेंट टू ऑल पेस्टिसाइड्स ऐसा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the amino acid attacks to the tRNA attach sorry to the tRNA at its, तो थ्री डैश जो एंड होता है, ये भी आपका डायग्राम से क्वेश्चन पूछा हुआ है और डायरेक्टली क्योंकि एनसीईआरटी में वर्डिंग नहीं लिखी है लेकिन डायग्राम में ये क्वेश्चन छिपा हुआ है, इसलिए यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और टीआरएनए के ऊपर ही एंटीकोडोन्स भी प्रेजेंट होते हैं, ये क्वेश्चन अलग से भी पूछा जाता है। To which one of the following category does adipose tissue belong? Animal tissue से क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे कनेक्टिव टिश्यू का ये एक टाइप है। कनेक्टिव टिश्यू के दो टाइप होते हैं, एक होता है लूज कनेक्टिव टिश्यू, एक होता है डेंस कनेक्टिव टिश्यू। लूज में आप एग्जांपल लिख लो एरियोलर टिश्यू, एडिपोज टिश्यू, और डेंस में आपके आते हैं जैसे कोलेजन फाइबर्स, टेंडन, लिगामेंट, ये सब कनेक्टिव टिश्यू के टाइप्स हैं। बोन भी कनेक्टिव टिश्यू का टाइप है, कार्टिलेज भी कनेक्टिव टिश्यू का टाइप है, फिर आपका ब्लड भी लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है, लिम्फ कनेक्टिव टिश्यू है, तो ये सब आप एग्जाम्पल लिख लो। और मस्कुलर टिश्यू में आपके आते हैं striated muscle, non striated muscles and cardiac muscles. Epithelial tissue में आपके squamous epithelial tissue, columnar epithelial tissue, ciliated epithelial tissue, glandular epithelial tissue, ये सब टाइप्स आते हैं। और न्यूरल टिश्यू में आपका एक ही न्यूरॉन आता है। Next question, main hearing part of ear, तो यहाँ पे ऑप्शन ए कॉक्लिया सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, oral contraceptive pills contain small amount of, तो ये मैंने आपको कंसेप्ट बताया था पहले ही क्वेश्चन में, ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन, और ये 21 डेज के लिए कंटिन्यू लेनी रहती है। और स्टूडेंट्स ये करती क्या है, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कि ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो है वो इनहिबिट करती हैं ovulation and implantation as well as जो स्पर्म की एंट्री को भी ये एक तरह से रोकती हैं। एक कॉमन नाम दिया हुआ है एनसीईआरटी में सहेली, जो कि एग्जाम्पल है एक कॉन्ट्रासेप्टिव पिल का। Next question.
Cyanobacteria are classified under, तो किंगडम मोनेरा में ये आते हैं, यू बैक्टीरिया के अंदर इनको पढ़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च इज पॉलीमर ऑफ। तो स्टार्च जो है स्टूडेंट ग्लूकोज यूनिट्स का पॉलीमर है। और स्टार्च की बात करें तो दो टाइप्स की होती है, एक अमाइलोज स्टार्च होती है, दूसरी होती है अमाइलोपेक्टिन। अमाइलोपेक्टिन तो अमाइलोज स्टार्च में स्टूडेंट यूनिट जो है 200 टू 2000 होती हैं और अमाइलोपेक्टिन में 2000 टू 20,000 यूनिट होती है। बस यूनिट्स के बेसिस पे अलग-अलग इनको लिखा हुआ है। और ग्लूकोज और फ्रक्टोज में क्या डिफरेंस है, दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होता है, लेकिन ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप होता है वेयर एज फ्रक्टोज में कीटोन ग्रुप होता है। सुक्रोज की बात करें तो ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज की दो, ये डाइसेकेराइड है, दो यूनिट को जुड़ के बना होता है। माल्टोज जो है आपका ग्लूकोज प्लस जो है ग्लूकोज से मिलके बना होता है। साथ में स्टूडेंट यहाँ पे एक और चीज़ नोट कर लेंगे, स्टार्च एक होमोपॉलीमर है, क्योंकि ग्लूकोज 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 एक जैसी यूनिट, तो होमोपॉलीमर हुआ ये। Next question, which of the following condition is called monosomic condition. तो स्टूडेंट ये आपका क्वेश्चन जो है वो जेनेटिक्स से लिया गया है, यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। मोनोसोमिक मतलब क्या होता है, किसी सेल में कोई क्रोमोसोम नहीं आया और वो डिसजंक्शन, उसका नॉन डिसजंक्शन हो जाता है। मान लीजिए ये कोई एक सेल है, इसके अंदर ये क्रोमोसोम दो हैं, आगे पहले मियोसिस वन हुई तो दोनों सेल्स में क्या हो गया, क्रोमोसोम सेपरेट हो गए। फिर आगे चल के क्या हुआ, एक सेकेंड, आगे चल के ये क्रोमोसोम नंबर, अब सेल्स का नंबर एक से चार हो जाएगा। तो मान लीजिए इस तरह से चार सेल्स, चार सेल्स अगर बनती हैं तो क्रोमोसोम जो है इसमें इस तरह से ये चला गया, इधर टू टू क्रोमोसोम, जो आपको पता है क्रोमोसोम रिड्यूस हो रहा है नंबर, तो यहाँ पे फोर है ना, फोर है, ठीक है, दो ऐसे इकट्ठे हैं, ये दो हैं, तो यहाँ पे तीन चले गए और यहाँ पे एक ही आया, मतलब समथिंग इज मिसिंग देयर। तो कंडीशन इसकी जैसे एग्जांपल एनसीईआरटी में जो है that is X naught condition, ठीक है, एक्स नॉट कंडीशन आपकी आती है नॉन डिसजंक्शन की वजह से, टर्नर सिंड्रोम इसका एक एग्जांपल हो जाएगा स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे देखो टू एन माइनस वन लिखा हुआ है, टू एन नंबर फोर्टी सिक्स होता है, माइनस वन कर देंगे फोर्टी फाइव क्रोमोसोम आपको पता है टर्नर सिंड्रोम में होते हैं क्योंकि एक एक्स क्रोमोसोम गायब होता है फीमेल में, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है synthesis of one glucose molecule. ये क्वेश्चन एक छोटे से फ्लो चार्ट से एनसीईआरटी से उठाया हुआ, फ्लो चार्ट भी नहीं, छोटा सा टेबल बना हुआ है। तो यहाँ पे twelve N A D P H molecule right answer हो जाएगा। एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल रिक्वायर होता है अगर हमें कितने रिड्यूस करने हैं एनएडीपी मॉलिक्यूल? 12। नेक्स्ट क्वेश्चन है, term ecology was first used by, option C यहाँ पे स्टूडेंट करेक्ट हो जाएगा, अर्न्स्ट हैकल। ओडम जो हैं मॉडर्न इकोलॉजी के फादर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following act as bio indicator, बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है। ये स्टूडेंट लाइकन्स होते हैं जो as a pollution indicator act करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the process which makes major difference between C three C four plant. जब स्टूडेंट एनसीईआरटी में फोटो रेस्पिरेशन का टॉपिक है, पहली ही लाइन में लिखा हुआ है ये, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। वही चीज़ है कि एनसीईआरटी की कोई भी लाइन उठा लेते हैं ये लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the end product of oxidative photophosphorylation, जिसे हम ईटीसी साइकिल भी कहते हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, उसमें एटीपी प्लस वाटर बनते हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ये सारे टॉपिक ईटीसी हो गया, ग्लाइकोलिसिस हो गया, कैल्विन साइकिल वगैरह सभी मैंने, आपने playlist चेक करनी है, अ, प्लांट फिजियोलॉजी सेक्शन की, वहाँ पे मैंने विद नोट्स करवाए हुए हैं ये बहुत ईजिली सारे, ये ईटीसी वगैरह सब कुछ। Next question, the cell plate is laid during, cell plate बनती है साइटोकाइनेसिस के, अ, जब टाइम पे, इस तरह से बनती है सेल फरो हम कहते हैं, और सेल प्लेट इस तरह से बनती है, प्लेट लाइक स्ट्रक्चर। ये बनता है प्लांट में, ये बनता है एनिमल में। प्लांट में फरो इसलिए नहीं बन पाती क्योंकि सेल वॉल रिजिड होती है, अंदर की तरफ नहीं मुड़ पाती है। इंटरफेज की बात करें, सेल साइकिल में स्टूडेंट सबसे बड़ी जो ये वाली जो फेज होती है एम फेज, और बाकी रेस्ट जो बच जाती है ये इंटरफेज होती है। अबाउट 95% से भी ज़्यादा इंटरफेज का ही पूरा साइकिल में टाइम पीरियड होता है और ये लॉन्गेस्ट फेज है। Next question, in India tropical rain forest occur in, तो अंडमान में होते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। So student this is all about, और ये पूरा पेपर 2022 अगस्त का। अ, और स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कि हमारा HPTET का कोर्स भी जो आप है ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। For medical section and non medical section के लिए भी अवेलेबल है। मिलते हैं हम अब नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो do like and bye bye, have a nice time, take care.